स्वामी विवेकानंद द्वारा न्यूयॉर्क में अठारह के वसंत में अंग्रेज़ी में लिखित कविता, मेरा खेल खत्म हुआ का हिंदी अनुवाद। समय की लहरों के साथ निरंतर उठते और गिरते मैं चला जा रहा हूँ। ज़िंदगी के ज्वर भाटे के साथ साथ ये क्षणिक दृश्य एक पर एक आते जाते हैं। आह, इस अप्रतिहत प्रवाह से कितनी थकान हो आई है मुझे। ये दृश्य बिल्कुल नहीं भाते। यहाँ अनवरत बहाव और पहुँचना कभी नहीं। यहाँ तक कि तट की दूर की झलक भी नहीं मिलती। जन्म जन्मांतरों में उन द्वारों पर व्याकुल प्रतीक्षा की, किंतु हाय, वे नहीं खुले। प्रकाश की एक किरण भी पाने में असफल ये आँखें पथरा गईं। जीवन के ऊँचे और सकरे पुल पर खड़े हो नीचे झांकता हूँ और देखता हूँ संघर्षरत, क्रंदन करते और अट्टहास करते लोगों को। किस लिए? कोई नहीं जानता। वहाँ सामने देखो, अंधकार त्योरी चढ़ाए अड़ा है और कहता है, आगे कदम न रखो, यही सीमा है। भाग्य को ललचाओ मत, सहन करो, जितना कर सको, जाओ, उन्हीं में मिल जाओ और यह जीवन का प्याला पीकर उन जैसे ही पागल बन जाओ। जो जानने का साहस करता है, दुख भोगता है, तब रुको और उन्हीं के साथ ठहरो। आह, मुझे विश्राम भी नहीं। यह बुलबुले सी भटकती धरती, इसका खोखला रूप, खोखला नाम, इसके खोखले जन्म मरण, ये निरर्थक है मेरे लिए। पता नहीं नाम रूप की परतों के पार कब पहुंचूँगा। खोलो, द्वार खोलो, मेरे लिए उन्हें खुलना ही होगा। ओ माँ, प्रकाश के द्वार खोलो। माँ, तुम्हारा थका हुआ बालक हूँ मैं। मैं घर आना चाहता हूँ माँ, घर आना चाहता हूँ। अब मेरा खेल समाप्त हो चुका। तुमने मुझे अंधियारे में खेलने को भेज दिया और भयानक आवरण ओढ़ लिया। तभी आशा ने संग छोड़ दिया, भय ने आतंकित किया और यह खेल एक कठिन कर्म बन गया। इधर से उधर लहरों के थपेड़े झेलना।
उद्दाम लालसाओं और गहन पीड़ाओं के उफनते हुए उत्ताल तरंगों से पूर्ण महासमुद्र में, सुखों की आशा में, जहाँ जीवन मृत्यु सा भयानक है और जहाँ मृत्यु फिर नया जीवन देकर उसी समुद्र की लहरों में सुख दुख के थपेड़े सहने को ढकेल देती है, जहाँ बच्चे सुंदर, सुनहले, चमकीले स्वप्न देखते हैं और जो धूल में ही मिलते हैं। जरा पीछे मुड़कर देखो, खोया हुआ जीवन जैसे जंग की ढेरी। बहुत देर से उम्र को ज्ञान मिलता है, जब पहिया हमें दूर पटक देता है। नए स्फूर्त जीवन अपनी शक्तियाँ इस चक्र को पिला देते हैं, जो चलता रहता है अनवरत, दिन पर दिन, वर्ष पर वर्ष। यह केवल है माया का एक खिलौना। झूठी आशाओं, इच्छाओं और सुख दुख के अरों से बना यह पहिया। मैं भटका हूँ, पता नहीं किधर चला जाऊँ। मुझे इस आग से बचाओ, रक्षा करो दयामयी माँ, इन इच्छाओं में बहने से बचाओ। अपना भयावना रौद्र मुख न दिखाओ माँ, यह मेरे लिए असह्य है। मुझ पर कृपा करो, दया करो माँ, मेरे अपराधों को सहन करो। माँ, मुझे उस तट तक पहुंचाओ जहाँ ये संघर्ष न हो। इन पीड़ाओं, इन आंसुओं और भौतिक सुखों के परे, जिस तट की महिमा को ये रवि, शशि, उड़ुगण और विद्युत भी अभिव्यक्ति न देते, महज उसके प्रकाश का प्रतिबिंब लिए फिरते हैं। ओ माँ, ये मृग पिपास भरे स्वप्नों के आवरण तुम्हें देखने से मुझे न रोक सके। मेरा खेल खत्म हो रहा है माँ, ये श्रृंखला की कड़ियाँ तोड़ो, मुक्त करो मुझे माँ, मुक्त करो।